जय श्री राधे। देखिए, इसमें आप पाप पुण्य की बात सोच रहे हैं और आप क्षमा करना, आप ये नहीं सोच रहे हैं कि चेटी चेटी के को मंदिर में आने से कैसा रोका जाए। आजकल इतने पदार्थ हैं, इतने केमिकल हैं। एक वो लक्ष्मण रेखा नाम का चौक आता है, उस चौक को यदि आप चारों तरफ मंदिर के कॉर्नर्स में लगा लें तो लक्ष्मण रेखा की तरह होता है, चींटी चींटा कोई मच्छर उस रेखा को क्रॉस करके जा ही नहीं सकता है। ज़रूर दो चार वहाँ मर जाएंगे, लेकिन यहाँ जो दसियों बीसियों मर रहे हैं, प्रसाद को अशुद्ध कर रहे हैं, तो आप उसका प्रयोग करें। ठाकुर को यदि प्रसाद लगाते हैं तो उसका एक तरीका होता है कि एक थोड़ी सी थाली में या किसी ऐसे औनी औनी चीज़ में आ, पानी भर दें और उस पानी के बीच में ठाकुर को प्रसाद लगाएं तो चींटी उस पानी को क्रॉस करके ऊपर नहीं जा पाएगी, चेटा भी नहीं जा पाएगा। तो आप उपाय करें, उपाय से ये चीज़ बड़ी सहज में रोकी जा सकती है। ना चेटा चींटी को मरने दें, ना पाप पुण्य का विवेक करें, वो तो अपने आप आते हैं, अपनी मृत्यु मरते हैं, उसमें आपका कोई दोष नहीं है। लेकिन आप अपने आप को कर्ता मानेंगे तो दोष भी लगेगा, पाप भी लगेगा। रही एकादशी के फल की बात, तो एकादशी का फल तो मिलेगा ही मिलेगा, जो व्रत रखेंगे। पाप का फल अलग से मिलेगा। आपस में पाप और पुण्य या हरिभक्ति ये आपस में एडजस्ट नहीं होते हैं कि आपने सौ रुपये के पाप किए और दो सौ रुपये की एकादशी करी तो आपकी एकादशी सौ रुपये की रह गई, ऐसा नहीं है। पाप की जगह पाप आपको अलग से भोगना पड़ेगा, पुण्य की जगह पुण्य अलग से भोगना। पाप और पुण्य भी एडजस्ट नहीं होते, पुण्य अलग से आपको भोगना पड़ेगा। और ये हरिभक्ति, भक्ति भजन संबंधी जो चीज़ें हैं उससे आपकी आपकी भक्ति की वृद्धि होगी। भक्ति संबंधी आचरण में, अंगों में अपराध होते हैं, अपराध से आपकी प्रोग्रेस स्लो हो गई, पाप नहीं लगता है उसमें, ऐसा नहीं लगता है। अब जिस भक्ति अंग को करने से आपको दो साल में कुछ प्राप्ति होनी होगी, यदि आप उसको लापरवाही से करेंगे तो अपराध होगा। अपराध होने से दो साल में प्राप्ति होने वाली चीज़ को आठ साल भी लग सकते हैं, चार साल भी लग सकते हैं, बीस साल भी लग सकते हैं। इसलिए अपराध रहित सेवा कीजिए, थोड़ा सावधान हो जाइए। आसपास के लोगों को पूछिए, भाई ये मेरे यहाँ चींटी मकोड़े तुम्हारे यहाँ भी आते हैं, मेरे यहाँ क्यों आते हैं, क्या उपाय है इसका? कुछ स्प्रे कराइए, कुछ केमिकल कराइए, कुछ पेंट कराइए, कुछ भी अपने मंदिर की व्यवस्था को देखिए, उसे साफ रखिए। कपड़े बिछे हैं तो कपड़े हटा दीजिए, वहाँ मीठा रहता है तो मीठे को रोज़ पोछा लगाइए, डिटॉल लगाइए, फिनाइल लगाइए, कुछ भी कुछ भी आप करिए। ये सब चीज़ें तो अब मैं आपको क्या बताऊंगा, आप अपनी बुद्धि से, अपने परिवार से, अपने आसपास के लोगों से पूछिए कि चींटियों का वहाँ प्रवेश ही ना हो। नीचे ऊपर दूर दूर तक लक्ष्मण रेखा को आप लगा दीजिए, चींटियाँ आएंगी ही नहीं, कोई मक-, मकोड़े कबीली कुछ भी नहीं आएगा और आप सुरक्षित हो जाएंगे। जय श्री राधे, जय निताई।
बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल।